सो ये है L'Oreal Paris Innovation Revitalift Pro Youth Face Mask with plumping essence. इस एक मास्क के अंदर है एक पूरी बॉटल एसेंस की पावर, टेन एक्स मोर एसेंस। इसकी जो थिकनेस है वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एम और इसे एंटी एजिंग पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। इस मास्क का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है डमस्क रोज़, जो कि माना जाता है कि हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, उसमें सूदिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, साथ ही में हमें पिंकिश ग्लो देता है। इसके अलावा इसमें है स्किन एक्टिव जो कि इन्फ्यूज्ड है हाइलुरोनिक एसिड के साथ। इस पैकेट के अंदर है एक मास्क और इसका वेट है थर्टी ग्राम। इसके अलावा l'Oreal Paris हमें ये बताना चाहता है कि यूथफुल रेडिएंट स्किन के तीन डायमेंशंस हैं, जिसमें से प्लम्पिंग एक है। इसके अलावा ब्राइटनिंग एंड लिफ्टिंग।
आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरे सारे वीडियो अपडेट्स टाइम पे मिल सकें। Let's continue.
सो इस प्रो यूथ फेस मास्क को यूज़ करने के लिए पैकेट को टेयर करेंगे, इसमें से हमारे मास्क को निकालेंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं मास्क कम्प्लीटली सोक्ड है अपने एसेंस के अंदर और हम इस मास्क को अनफोल्ड कर लेंगे। सो, इसमें है दो शीट्स, एक ब्लू प्रोटेक्टिव फिल्म है और एक हमारा मास्क है। वाइट साइड जो है वो हमारा मास्क है। तो वाइट साइड को हम नीचे रखेंगे और जो ब्लू प्रोटेक्टिव फिल्म है उसको ऊपर की साइड रखेंगे। इस तरीके से इसे अपने फेस पे रखेंगे और ऊपर एक छोटा सा हाफ सर्कल बना हुआ है, वहाँ से हम अपनी वाइट शीट को होल्ड करेंगे और ब्लू प्रोटेक्टिव फिल्म को दूसरे हाथ से पकड़ के उसे पुल कर लेंगे आराम से। सो मास्क को चेहरे के हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं जो आई वाला एरिया है वो काफ़ी छोटा है, इसलिए हमें अलग से आई मास्क यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो ब्लू प्रोटेक्टिव फिल्म है उसमें अभी भी काफ़ी एसेंस बाकी है, सो हम इसे धीरे से स्क्वीज़ करेंगे और जो एसेंस उसमें से निकलेगा उससे अपने हाथों की मसाज कर लेंगे या फिर आर्म्स की। मास्क की जो ग्रिप है फेस पे वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और जो मास्क की थिकनेस है वो है ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एम, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं ये ट्रांसपेरेंट है और स्किन के ऊपर काफ़ी लाइट है। इसके अलावा इसे लगाते ही मुझे एक हल्की सी आ, अपने फेस के ऊपर ठंडा ठंडा सा फील हो रहा है। साथ ही में एक सेंसेशन है आ, जो कि इरिटेटिंग तो बिल्कुल भी नहीं है, बट येस हल्की सी सेंसेशन मैं फील कर सकती हूँ अपने फेस पे। इसके अलावा इस मास्क को हम 15 मिनट्स के बाद रिमूव कर देंगे। और वेल इसे रिमूव करते ही जैसे कि आपको पता है कि मैं इसे निकाल के फोल्ड करके अपनी नेक के ऊपर फाइव टू टेन मिनट्स यूज़ करूँगी।
और क्योंकि फेस के ऊपर अभी काफ़ी सारा एसेंस बाकी है तो मैं हल्के हाथों से अपने फेस की मसाज कर लूँगी ताकि जो एसेंस है वो स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। सो वेल, इसे यूज़ करने के बाद स्किन काफ़ी सॉफ्ट फील हो रही है, साथ ही में अच्छा हेल्दी फील हो रहा है स्किन के ऊपर। इसके अलावा स्किन काफ़ी हाइड्रेटेड है इस टाइम पे और एक हल्का सा अच्छा सा रेडियंस मैं अपनी स्किन के ऊपर देख सकती हूँ। इसके अलावा 20 मिनट के बाद भी मैं मास्क की जो एसेंस की जो स्टिकीनेस है वो अपनी स्किन के ऊपर फील कर सकती हूँ। साथ ही में जो पैकेट है इसमें अभी भी काफ़ी सारा एसेंस बाकी है, समवेयर अराउंड 5-6 एम एल। सो मैं उसे एक डिब्बी में निकाल के रख लूँगी और उसे किसी और पर्पज़ के लिए यूज़ कर लूँगी। सो ऑलरेडी 45 मिनट्स हो चुके हैं फेस मास्क को उतारे हुए और बहुत ही हल्की सी स्टिकीनेस अभी रहती है, पर कम्प्लीटली ड्राई नहीं हुआ एसेंस अभी। इसके अलावा स्किन पहले से काफ़ी हाइड्रेटेड है और हल्का सा बाउंस इसका बड़ा है जो कि मैं फील कर सकती हूँ।
चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें। Thank you for watching, have a great day, bye bye.